नमस्कार साथियों आज के इस वीडियो हम जानेंगे ट्रेंड टिकट बुकिंग में EC क्या होता है तो चलिज वीडियो को सुरू करते हैं साथियों जैसा की ट्रेंड में अलग-अलग तरह की ट्रैवलिंग क्लासेस होती हैं जैसे 2S, Second Sitting, CC, AC Chair Car, EA, अनुभूती क्लास साथियों इसी तरह और ट्रेंड में EC भी एक ट्रैवलिंग क्लास होती है साथियों EC का मतलब है Executive Chair Car जी हाँ साथियों EC का मतलब होता है Executive Chair Car साथियों ट्रेंड टिकट बुकिंग में यह एक ट्रैवलिंग क्लास होती है जैसे की अनुड ट्रैवलिंग क्लास होती है अगर हम बात करें EC या Executive Chair Car क्लास की तो साथियों यह CC या AC Chair Car से अबह होता है उपर होता है जबकि EA अनुभूती क्लास से बिलो होता है या नीचे होता है इसी तरह इसमें जो Facilities मिलती हैं वो CC या AC Chair Car से ज़ाद होती है जबकि EA या अनुभूती क्लास से कम होती है अगर हम बात करें किराय की तो साथियों इसका जो किराया होता है वो AC चेर कार या CC से ज़्यादा होता है जबकि EA या अनुबोती क्लास से कम होता है साथियों जो ये EC या Executive Chair कार है इस ट्रैबलिंग क्लास के लिए ट्रेंड में जो कोचिस लगाया जाते हैं उन्हें First AC Chair कार कोच कहा जाता है जिया साथियों उन्हें First AC Chair कार कोच कहा जाता है तो चले जानते हैं ट्रेंड में ये 1st AC चेयर कार कोच क्या होता है और इसके बारे में अन्य जानकारियां तो साथियों जो ये 1st AC चेयर कार कोच होता है आप यहां इमेज भी देख सकते हैं साथियों ये CC, मतलब AC Chair Car Coach से अबह होता है, उपर होता है जबकि जो अनुभूती क्लास का 1st AC Chair Car होता है मतलब अनुभूती क्लास में भी 1st AC Chair Car Coach होता है उससे ये बिलो होता है इसी तरह facilities भी इसमें AC Chair Car Coach से ज़ादा होती है जब को जो अनुबोती class का first AC chair car है उससे कम होती है साथियों ये जो first AC chair car कोशिस होते हैं इनको E1, E2, E3 और इस series में आगे तक denote किया जाता है जो की EC या executive chair car में आते हैं या इस traveling class में आते हैं तो साथियों simply train ticket booking में EC का मतलब होता है executive chair car इसकी अधिक जानकारी के लिए आप description box को भी चेक कर सकते हैं प्लिस इस वीडियो को like करें, हमारे चेकर सब्सक्राइब करें और bell icon का button जरूर दबाएं मिलेंगे, next video में एक नए information साथ, धन्यवाद